भारत की संत्व प्रंप्राओं और भारत की संस्कति को देश और विश्में पोचाने वाले सभी संतों को मैं प्रणाम करता हूँ। आज जो ये संत्व सभाय जिसमें हमारे प्रंपुज संत्विराजवान हैं जिनों ने अपनी तप तपश्चा से अपने समर्शुक्पन से इस देश में नहीं पूरे विश्च के अंदर भारत के आध्यात के ज्यान को उसकी संस्कति उसकी प्रंप्राओं को पहुचा कर एक मानो कल्यान का काम किया है आज हम सब हम सब के सिधे जूना पिठादीशर आचारे महामंडेशर शामी आउदेशा नंगिरीजी महराज का जिनोंने अपने जीवन में तब तपश्या आध्यात में मुल्यों के सरक्षन, रक्षन, समर्दन और जिनोंने अपनी तपश्या से हजारों लाखों संतों को साधू की दिख्षा दी और शेष्ट प्रंप्राओं को पहुचाने के लिए देश और दुनिया में उन्होंने एक ऐसी वैस्ता कायम की जिसके कारण आज पूरे देश में और पूरे विश्व में भारत के आध्यात की और संस्कृति का वहाग के रूप में बने हुएं आज आचारे पीट की दिवे 25 वर्ष हो हैं और इस 25 वर्ष में ये दिवे मौसव जिसमें मुझे भी आने का मोका मिला मैं इसके लिए आपका क्रत्यक्य हूँ कि आप जैसे इतने संतों का आशिरवाद मिला आपका आध्यात में ग्यान आपकी वानी आपके ग्यान का कुछ लाब हमेव मिले और हमारे बीच में मानिने राजना सिंग जी जो राज़िती के अंदर जुन्होंने एक सुचिता से अपना जीवन को जिया संगठन के अंदर भी उन्होंने एक ऐसे संगठन में अपने जीवन को समर्पन किया जो आज देश और प्रदेश के अंदर शाषन कर रहा है और रक्षामन्ती के रूप में जिन्होंने देश नहीं पूरे विश्व के अंदर एक मिसाल कायम की कि हम केवल हमारे देश की नहीं रक्षा कर रहें विश्व के अन्य देशों के अंदर भी कि सब अपनी अपनी सब्रभुता से रक्षा करें उसके संसाधन उपलप्त कराने के लिए भी एक अबुद्पूर काम किया आज जो संतियां बिराज रहे हैं इन्होंने अपने जीवन को तप और तपश्या और कितना समर्पन है उनकी तपश्या के कारण आज एक संत प्रंप्रा नहीं एक आध्यात्मिक धर्म और संस्कृति की प्रंप्रा से एक मानो निर्मान का काम किया हर चुनोतियों से कट्नाईयों से लडने का अध्यत्मिक घ्यान दिया जिसके कारण मन में कभी भी पीड़ा हो, दर्द हो अवसाद हो उस अवसाद को अध्यत्मिक घ्यान से अपनी संस्कृति की घ्यान से उसको जीवन जीने की रहा दी आचारे महामंडेशन शामी अवदेशा नंजी ने किवल देश में नहीं संपूर्ण विश्व के अंदर सनातन संस्कृति प्रंप्राओं के साथ हिंदू धर्म और गंठों को जिस सहल भाव से प्रस्तूत किया आज पूरा समाज उनका बिनी है जिन्होंने आम जन्मानस के अंदर सनातन संस्कृति और ग्यान को सरल भाव से पहुचाया जिनकी व्यान वानी से जिनके ओजस्वी तेज से आज हजारों सन्यासी लाखों सन्यासी इसी जुना पिठादीश में सन्यासी बनकर और भारती संस्कृति के वहाग बने हुए है आज शामी जी के चर्णों में ससस प्रणाम करता हूं शामी जी का प्यार सुनही अटूठ है जिससे उनका एक बार मिलना हो जाता है उनका सुनह, उनका आशिवाद, उनका आध्यात्मी दिव्य, ज्ञान, उनका आध्यात्मी प्रेम और जिस तरीके से बाबा राम देव जी कह रहे थे कि जिनोंने इस भार किये संस्कति संत्परंपराओं को केवल देश में नहीं दुनिया में पहुचाने का काम किया, जिनोंने अपनी वानी से, लेकक से, शब्दों से, और विशेश रूफ से उनके तेजस्वी, भावर के तेजस्वी चहरे से, दुनिया का हर आम आध्यात्मी प्रभावित होता है, आज मैं उनको प्रणाम करता हूँ, कि उन्होंने इस पच्चीस वर्ष के अंदर इस संत्परंपराओं को और आगे बढ़ाया, और संत्परंपरा और भारतिय संस्क्रति आध्यात्मी को पदिस्तापित किया, हम सब भारतवाशी उनके रिणी हैं, जिन्होंने संस्क्रति और आध्यात्मी को जोडने का काम किया, उनका जीवन, करोडों लोगों के जीवन का बदलाव बना, और आज करोडों लोग उनके वानी से, उनके ज्यान से, उनके लिखन से, निश्यकुव से मानुविय जीवन को प्रवाइद किया, और विक्तित निर्मान में उनकी बहुत बड़ी भूमिका है, मैं पुने आचारी जी को प्रणाम करता हूं, और आचारी जी के 25 वर्षों के अंदर उनकी तप, तप्रश्या, उनका समाप, उनका सेवा, उनका अध्यात्मिक ज्यान, हम सब को दिव्यन भूती भी देता रहेगा, और दिव्य ज्यान भी देता रहेगा, मैं पुने सभी स तो को परनाम करते हूं